Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जिनका हार्ट चक्रा ओपन हो चुका है तो वो कैसे पहचानें। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ ऐसे पावरफुल पॉइंट शेयर करने वाली हूँ जिसकी मदद से आप ये जान सकते हो कि क्या आपका हार्ट चक्रा ओपन हो चुका है या नहीं हुआ है। तो हमारे सबसे पहले नंबर वाला साइन आता है कि जिनका हार्ट चक्रा ओपन होता है वो हर इमोशन को बहुत अच्छी तरह फील करते हैं। सारे जो लाइफ के उतार चढ़ाव रहते हैं ना, वो सारी सिचुएशन को बहुत अच्छी तरह समझते हैं और उस इमोशन को अपने अंदर फील करते हैं। ऐसा ही नहीं है कि सिर्फ वो एक तरह से एक ही इमोशन को हमेशा फील करते रहते हैं। जैसे उनका मूड ठीक नहीं होता तो हमेशा वो एक ही मूड में रहते हैं, एकदम सड़ू से मूड में रहते हैं, या वो हमेशा दुखी रहते हैं या हमेशा उदास रहते हैं, ऐसा नहीं होता है। ये अपने सारे इमोशन को बहुत डीपली फील करते हैं, चाहे सिचुएशन कैसी भी हो। इन्हें पता है कि इस मोमेंट इन्हें कैसे बिहेव करना है। और हमारा साइन नंबर टू, ऐसे लोग हर सिचुएशन में सॉल्यूशन पे फोकस करते हैं, ना कि प्रॉब्लम्स पे। वो देख लेते हैं कि ओके ठीक है, ये सारी गलती हो गई, अब इसके आगे क्या, इसे ठीक कैसे किया जाए, इसे चेंज कैसे किया जाए। इस तरह के जो लोग होते हैं ना, उनका हार्ट चक्रा ओपन होता है, क्योंकि वो एक जगह एक सिचुएशन में अटके नहीं रह जाते हैं। इसके अपोजिट कुछ ऐसे लोग होते हैं जो कई महीनों तक, कई हफ्तों तक एक ही बात को अपने मन के अंदर पकड़े रहते हैं और बुरा फील करते रहते हैं खुद अपने अंदर और दूसरों को भी बुरा फील कराते हैं। ऐसे लोगों का हार्ट चक्रा ब्लॉक होता है। आपको ये समझने की ज़रूरत है कि अगर आप पूरी तरह सॉल्यूशन पे फोकस करते हो ना, तो आपका भी हार्ट चक्रा ओपन हो चुका है। और हमारा साइन नंबर थ्री, ऐसे लोग दूसरों को बहुत अच्छी तरह प्यार देते हैं और उनका प्यार रिसीव भी करते हैं। उन्हें ऐसा फील नहीं होता है कि कोई मुझसे प्यार कर रहा है तो ज़रूर ये मुझसे कोई ना कोई काम निकलवाने के लिए कर रहा है। इस तरह की फीलिंग इनके अंदर नहीं होती। ये जितने दिल से दूसरों को प्यार देते हैं उतने दिल से उस प्यार को रिसीव भी करते हैं, उस प्यार पे कभी ये डाउट नहीं करते। इस तरह के लोगों का हार्ट चक्रा ओपन हो चुका है। और ये लोग बहुत नेचर लवर भी रहते हैं, इन्हें प्लांट्स पसंद होते हैं, इन्हें एनिमल्स पसंद होते हैं और इन्हें घूमना फिरना बहुत पसंद होता है। ऐसे लोगों को अगर आप देखो तो आप समझ जाना कि इनका हार्ट चक्रा पूरी तरह ओपन है, क्योंकि ये नेचर से कनेक्टेड है। और हमारा साइन नंबर फोर, ऐसे लोग अगर अपने लव वंस के लिए कभी कुछ करते हैं तो कभी ये जताते नहीं हैं कि मैंने तुम्हारे लिए ये एहसान किया, मुझे महान बनाओ, मेरी तारीफ करो या मेरे लिए बहुत दिनों तक अच्छी अच्छी बातें कहते रहो। ऐसी फीलिंग ना इन लोगों के अंदर बिल्कुल नहीं होती। इन्होंने दूसरों के लिए कुछ किया और उसी समय भूल जाते हैं। अगर कोई दूसरा इंसान भी इनके सामने कहता है कि thank you, इतना सब कुछ कर दिया, मेरी हेल्प कर दी, तो वो कहते हैं कि अरे कोई बात नहीं, छोड़ो।
ऐसे लोगों का हार्ट चक्र पूरी तरह ओपन होता है। ये कभी ना दूसरों के अटेंशन के लिए परेशान नहीं रहते हैं कि मेरी वैल्यू करो, मुझे रिस्पेक्ट करो, मुझे टाइम दो, मेरी परवाह करो। इस तरह की फीलिंग इनके अंदर नहीं होती है, क्योंकि इनका प्यार इन्हें खुद के अंदर से, खुद के हार्ट चक्रा से हमेशा मिलते रहता है। और ऐसे लोग मेरी केयर करो, मेरी रिस्पेक्ट करो, मुझे वैल्यू दो, ये सारी चीज़ों से बहुत दूर होते हैं। वो कभी एक्सपेक्ट ही नहीं करते हैं कि लोग उन्हें इतनी वैल्यू दे, क्योंकि वो अपने आप में अपने आप को इतनी वैल्यू देते हैं ना, जिस वजह से उन्हें बिना मांगे ही ये सारी चीज़ें मिलती जाती क्योंकि वो अपने लव को अपने अंदर बहुत पावरफुली फील करने लग जाते हैं। और अगर इन सारे पॉइंट्स में से आपके तीन या चार पॉइंट्स भी पूरी तरह मैच हो रहे हैं तो आप समझ जाइए कि आपका हार्ट चक्रा पूरी तरह ओपन हो चुका है। और अगर आपके एक या दो पॉइंट्स ही मैच हो रहे हैं तो आप हार्ट चक्रा ओपन करने के प्रोसेस में हो। आपको बुरा फील नहीं करना, बस आपको ऐसे ही कंटिन्यू आगे बढ़ते रहना और एक टाइम ऐसा आ जाएगा कि आप खुद के अंदर ही इस लव को फील करने लग जाओगे और उस एनर्जी में आप जीने लग जाओगे। सो गाइस, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में। तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.